Hello friends, welcome to SARASWATI CLASSES। बात करते हैं स्टूडेंट हिन्दी व्याकरण के एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है विलोम शब्द। ये स्टूडेंट, अ, हिन्दी व्याकरण का सबसे इजी और सबसे कठिन टॉपिक माना गया है। इजी क्यों? क्योंकि बच्चे इसको हमेशा ये समझते हैं कि इसको एग्जाम टाइम में हैंडल कर लेंगे क्योंकि हमें तो ये आता है। और ये कठिन तब बन जाता है जब ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और एग्जाम में क्वेश्चन आता नहीं, तब ये कठिन बन जाता है। इसके कठिन बनने के पीछे दो रीज़न हैं। एक तो बच्चे इसको नेगलेक्ट कर देते हैं, दूसरा कोचिंग सेंटर वाले, जहां आप किसी भी अगर टॉपिक या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो जिसमें हिन्दी आती है और वो कोचिंग सेंटर वाले आपको इन टॉपिक को छुड़वा देते हैं। उनका मानना है कि ये टॉपिक बच्चे सेल्फ तैयार कर लेंगे क्योंकि इजी होता है, आपको पता होता है, लेकिन एग्जाम में जब ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं उटपटांग, तब बच्चों के ये गलत होते हैं। और ना होने का, सेलेक्ट होने का पीछे सबसे बड़ा रीज़न यही है कि बच्चे इन टॉपिकों को छोड़ देते हैं। एक सेलेक्टेड और एक अनसेलेक्टेड स्टूडेंट के बीच में इतना ही फ़र्क है। जो सेलेक्टेड होता है वो ये तीन चार टॉपिक होते हैं जिनको बच्चे नेगलेक्ट कर देते हैं। मुहावरे हुए, लोकोक्तियाँ हुई, पर्यायवाची हुए, विलोम शब्द हुए, इनको सबसे अच्छा तैयार करके जाता है और एक अनसेलेक्टेड बच्चा इनको छोड़ के जाता है। तो अपने को सेलेक्ट होना है तो अपने उन्हीं चीज़ों को पढ़ेंगे जो बच्चे छोड़ के जाते हैं। बाकी तो आप स्वतः तैयार कर सकते हो, मैं तैयारी करवा भी रहा हूँ संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण की, लेकिन अपने इन अनस्किपेबल जो स्किप कर जाते हैं जो टॉपिक उनको भी पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं विलोम शब्द। और मैंने उन्हीं विलोम शब्दों को लिया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ऐसे नहीं लिया कि रात का दिन होगा, ठीक है, जवान का बूढ़ा होगा, ये तो सबको पता है, लेकिन जो कठिन है और जो अटपटे हैं उनको लिया है मैंने। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने इन शब्दों के विलोम शब्दों को लिखा नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ शब्दों के विलोम शब्द आते होंगे, तो आप लास्ट में कमेंट बॉक्स में मुझे बताओगे कमेंट करके कि आपके कितने सही हैं विलोम शब्द। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड दे रखा है अनंत। देखिए अनंत, ए प्लस अंत, जिसका कभी अंत नहीं होता, जिसकी कभी समाप्ति नहीं होती, जो कभी खत्म नहीं होता, जो कभी समाप्त नहीं होता, जो चलता रहता है, उसे बोलते हैं अनंत। और विलोम शब्द इसका जस्ट उल्टा होगा, जो समाप्त हो जाए, जो कभी मतलब एक क्षण के बाद रुक जाए, एक टाइम के बाद, उसे बोला जाता है अंत, जिसका अंत हो, जिसकी समाप्ति हो, जो खत्म हो जाए। तो इसका विलोम शब्द क्या होगा? अंत। अब नेक्स्ट है अतुकांत। अब देखिए अतुकांत को तोड़ूं तो ए प्लस तुक प्लस अंत।
जो तुक के साथ खत्म न हो या जो बिना तुक के साथ खत्म हो जाए। मतलब कुछ भी एक तरह से इसका वर्ड निकालूं, अगर तरीके से बताऊं, इसका अतुकांत का अर्थ क्या होता है कि कविता का अंतिम चरण, कविता का अंतिम चरण जो बिना तुक के साथ बोला जाए, कविता का अंतिम चरण जो बिना तुक के साथ बोला जाए उसे बोलते हैं अतुकांत। जो तुक के साथ बोला जाए उसे बोलते हैं तुकांत। तुकांत को तोड़ूं तो तुक प्लस अंत, जो जिसका तुक के साथ अंत होता है, जिसका तुक के साथ अंत नहीं होता उसे बोलते हैं अतुकांत। नेक्स्ट है अवलंब। देखिए अवलंब का अर्थ होता है स्टूडेंट जिसका सहारा हो, जिसको किसी की सपोर्ट हो, जिसको किसी का ओट हो। ओट होना, किसी का सहारा होना, किसी का आश्रय होना, आधार होना, ये सारे के सारे मीन होते हैं अवलंब के। अवलंब, अवलंब का मीन क्या होगा? आधार, आश्रय, सहारा, ओट, सपोर्ट। जिसको आश्रय ना मिलता हो, जिसका कोई आधार ना हो, जिसका कहीं आश्रय ना हो, उसे बोला जाता है निरालंब। क्या बोला जाता है? निरालंब। जिसका कोई आश्रय ना हो, जिसका कोई आधार ना हो, उसे बोला जाता है निरालंब। नेक्स्ट है अशंत। अशंत का मीनिंग होता है स्टूडेंट, देखिए अंशंत का मीनिंग जो होता है वो होता है आंशिक रूप से। क्या होता है? आंशिक रूप से, बहुत छोटे रूप में अंशत का मीनिंग होता है। लेकिन इसका अगर पूरा मीनिंग निकालूं तो आपको अपने बहुत बार पढ़ा होगा पूर्णतः। क्या पढ़ा होगा? पूर्णतः। नेक्स्ट है एतल, जिसका तल ना हो, जो बिना तल के हो, जिसका तल ना हो, जो बिना तल के हो, उसे बोला जाता है एतल। ठीक है, जो तल रहित हो। और जो तल सहित हो उसे बोला जाता है वितल। क्या बोला जाता है? वितल। आपने पाताल लोक पढ़ा होगा, पाताल के सात पार्ट हैं, उसमें से दूसरा जो पार्ट है उसे बोला जाता है वितल, जिसका तल हो, जो तल सहित हो। निंदा, किसी की चुगली करना, किसी के बारे में बुरे शब्दों का उच्चारण करना, उसे बोला जाता है निंदा। अगर किसी की प्रशंसा करना है उसे बोला जाता है स्तुति, किसी की स्तुति का गुणगान करना। प्रत्यक्ष, देखिए प्रत्यक्ष होता है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, जो आंखों के सामने हो उसे बोला जाता है प्रत्यक्ष। जो आंखों से ओझल हो, आंखों से छिपा हो, उसे बोला जाता है परोक्ष। तो इसका प्रत्यक्ष का विलोम शब्द क्या होगा? परोक्ष। देखिए रुग्ण, रुग्ण का अर्थ होता है जो व्यक्ति शारीरिक तौर से कमजोर हो, बीमार हो, उसे बोला जाता है रुग्ण। जो बीमार हो, कमजोर हो। लेकिन जो शारीरिक तौर से सही हो, अच्छा हो, उसे बोलते हैं स्वस्थ। तो रुग्ण का जो विलोम शब्द है वो होता है स्वस्थ। नेक्स्ट है अनिवार्य। देखिए अनिवार्य तो आप पढ़ते हैं कंपलसरी। आप बहुत बार आपने यदि बारहवीं की है तो बारहवीं में आपको ट्वेल्थ इलेवेंथ की है तो आपको कंपलसरी सब्जेक्ट हिंदी और इंग्लिश पढ़ने पड़ते हैं। लेकिन जब आप बीएससी या बीए या बीबीए करते हो तो आपको एडिशनल ले सकते हो। बीकॉम लेते हैं कई बच्चे, क्या लेते हैं, मैथ साइंस लेते हैं कई बच्चे, जियोग्राफी हिस्ट्री लेते हैं, तो वो क्या बना लेते हैं, एडिशनल सब्जेक्ट बना लेते हैं, जिसे बोला जाता है वैकल्पिक। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? वैकल्पिक। तो अनिवार्य का जो विलोम शब्द होगा वो होगा वैकल्पिक। देखिए नेक्स्ट है आविर्भाव। बहुत बार पढ़ा है स्टूडेंट आपने आविर्भाव क्या होता है, और आपने ये भी पढ़ा है कि आविर्भाव का जो अर्थ होता है वो होता है प्रकट होना। क्या होता है? प्रकट होना, आंखों के सामने आना। और तिरोभाव का अर्थ होता है छिप जाना या अदृश्य हो जाना। तो आविर्भाव जिसका अर्थ होता है प्रकट होना, तिरोभाव होना, अदृश्य हो जाना। कृतज्ञ, देखिए जो उपकार को मानता है, जो एहसान को मानता है, अपने ग्रेटिट्यूड कहते हैं लोगों को, थैंकफुल कहते हैं। कृतज्ञ जो एहसान को मानने वाला हो, उपकार को मानने वाला होगा। कृत्यघ्न जो उपकारों को नहीं मानता उसे बोलते हैं कृत्यघ्न। नेक्स्ट है संक्षेप, छोटा सा रूप, बिल्कुल छोटा सा रूप जिसे समरी बोलते हैं अपने। और विस्तार जो बहुत बड़ा रूप हो। तो संक्षेप का क्या होगा? विस्तार। मूक जो गूंगा हो, जो बहुत कम बोलता हो, और जो बहुत ज्यादा बोलता हो, वाचाल शब्द यूज करता है उसके लिए। क्या यूज किया? वाचाल, जो बड़बोला हो, बहुत ज्यादा बोलता हो। मूक जो बहुत कम बोलता हो, एक तरह से गूंगा हो। नेक्स्ट है आध्यात्मिक, इसका तो आपको पता होगा आध्यात्मिक, इसका होता है भौतिक। क्या होता है? भौतिक। नेक्स्ट है अर्थ। अर्थ का अर्थ क्या होता है स्टूडेंट? एक तरह से आरंभ करना, मंगल सूचक शब्द पढ़ना किसी के लिए, आरंभ मंगल सूचक शब्द, और जब वो खत्म हो जाता है उसके लिए शब्द यूज क्या करते हैं? इति। आपने बहुत बार देखा होगा श्री गणेश करते हैं किसी चीज का, श्री गणेश करना, आरंभ करना, मंगल सूचक शब्द पढ़ना, इति मतलब अंत होना। नेक्स्ट है क्षणिक, जो बहुत कम क्षण समय के लिए हो, जो बहुत कम टाइम के, टाइम के लिए हो, और शाश्वत जो सदा रहे, सार्वभौमिक सत्य। उत्तम, और उत्तम का आपने बहुत बार पढ़ा होगा स्टूडेंट, इसका जो विलोम शब्द होता है वो होता है अधम। क्या होता है? अधम। नेक्स्ट देखते हैं अपने स्टूडेंट। नेक्स्ट है अमर, जो कभी मरता ना हो, और मर्त्य जो मरणशील हो, मर जाए। ठीक है। नेक्स्ट है स्थावर, जो स्थिर रहता हो, जो कांस्टेंट रहता हो, मतलब एक तरह से जो स्थायी हो। और स्थायी क्या होते हैं? पर्वत। तो बहुत बार पर्वतों के लिए यूज किया था स्थावर शब्द का यूज। और जो चलायमान हो, जो चल सकते हैं, उनके लिए शब्द यूज किया था जंगम। तो स्थावर का जो विलोम शब्द क्या हुआ? जंगम। रिजु टेढ़ा मेढ़ा होना है, क्या होना? टेढ़ा मेढ़ा होना, एक तरह सॉरी सीधा होना। रिजु का अर्थ होता है सरल रेखा। अपने सरल रेखा कौन करते हैं? जो 180 डिग्री पर हो, ठीक है। और वक्र इसका क्या होगा? उल्टा सीधा होना, वक्र। तो रिजु का क्या होगा? वक्र हो गया। नेक्स्ट ग्राह्य, ग्राह्य का अर्थ क्या होता है? एक्सेप्ट करना, त्याज्य त्याग देना, ग्रहण करना ग्राह्य, और त्याज्य क्या होता है? त्याज्य होता है त्याग करना। आपने रक्षा युक्ति पढ़ी होगी जब आपने आ, अपने पैडागोगी पढ़ते हैं या अपने कह सकते हैं साइकोलॉजी पढ़ते हैं, तो उसमें डिफेंस मैकेनिज्म रक्षा युक्ति आती है। मैं कॉफ़ी पीऊँ या चाय पीऊँ, मैं उससे विवाह करूँ या उससे विवाह करूँ, तो ग्राह्य ग्राह्य त्याज्य त्याज्य एक रक्षा युक्ति होती है। किसी दो में से एक अच्छी चीज को चुनना, दोनों अच्छी चीजों में से कि मुझे चाय भी पसंद है और मुझे कॉफ़ी भी पसंद है, तो अपने कहते हैं ना कि मैं किस किसको चूज करूं, दो अच्छी चीजों में से किसी को चूज करना। मैं टीचर बनूं क्या मैं एक एलडीसी बनूं, दोनों तो गवर्नमेंट जॉब है, लेकिन कौन सी अच्छी है आपके लिए? तो जो अच्छी होती है उसको तो आप ग्राह्य कर लेते हो, और जो त्याज्य होती है, जो उससे कम अच्छी होती है उसको आप त्याग देते हो। आह्वान, देखिए किसी को पुकारना, आह्वान किसी को पुकारना, किसी को बुलाना। जब अपने यज्ञ करते थे, एक तरह से देवताओं को बुलाने के लिए अपने आह्वान करते थे, अग्नि में घी डालते थे। और अपने जब गणेश की स्थापना करते हैं तो आह्वान करते हैं और कुछ दिनों बाद गणेश का विसर्जन करते हैं, उसका त्याग करते हैं, तो उसको कहते हैं विसर्जन। तो आह्वान का क्या होगा? विसर्जन। नेक्स्ट है स्वावलंबन। देखिए स्वावलंबन का अर्थ होता है एक तरह से अपने पे भरोसा करना, लेकिन यहाँ एक और अर्थ निकलता है स्वावलंबन का, स्वतंत्र होना। जो स्वतंत्र है वही अपने पर भरोसा रखेगा, जो परतंत्र है, पराधीन है, उसको क्या बोलते हैं स्टूडेंट? अपने लिए परावलंबन शब्द का यूज करते हैं, परावलंबन शब्द का यूज करते हैं। नेक्स्ट है पूर्ववर्ती। देखिए पूर्ववर्ती जो पहले आती है और परवर्ती जो बाद में आती है उसे बोलते हैं। जो पहले आती है पूर्ववर्ती और जो बाद में आती है उसे परवर्ती। जैसे पांच के पहले चार आता है तो चार तो क्या हो गया? पूर्ववर्ती, और पांच के बाद छह आता है तो छह क्या हो गया? परवर्ती। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट है देखते हैं अपने गरिष्ठ।
ऐसा भोजन जो पचने योग्य ना हो, जो जिसको पचाना बहुत कठिन हो, उसे बोलते हैं गरिष्ठ भोजन। अपने कहते हैं ना कि बूढ़ों को गरिष्ठ भोजन देना मना है, क्योंकि उनकी जो पाचन शक्ति होती है वो कमजोर हो जाती है। जो कठिनता से पचने वाला हो और जो आसानी से पच जाए उसे बोलते हैं सुपाच्य। तो गरिष्ठ का क्या होगा? सुपाच्य। नेक्स्ट है अनुमूलन। अपने कहते हैं ना कि कुरीतियों का हमेशा अनुमूलन करो, कुरीतियों को जड़ से उखाड़ दो। जड़ से उखाड़ना अनुमूलन, और रोपण करना अच्छी नीतियों को, अच्छी मतलब एक तरह से रीति रिवाजों को लागू करना, रोपण या स्थापन। इसका दो मीनिंग होते हैं विलोम शब्द अनुमूलन का, रोपण या स्थापन। उग्र जो बहुत एक तरह से भयानक रूप, आपने दो तरहों के नेता पढ़े थे, दो तरहों की कांग्रेस स्थापना हुई थी, उग्रवादी और नरमवादी। तो देखिए उग्र जो गुस्से वाले होते हैं, भयानक होते हैं, और सौम्य जो बहुत कहते हैं ना एक तरह से जोली नेचर वाले होते हैं, अच्छे स्वभाव के सौम्य। गहरा जो बहुत गहरा हो, और ये तो पता ही है, और आप अमूमन लोग इसका गलत करके आते हैं, उथला इसका क्या होता है? विलोम शब्द। प्रोत्साहित किसी काम के लिए किसी को एक तरह से हौसला देना, हतोत्साहित किसी का हौसला गिरा देना स्टूडेंट, हतोत्साहित किसी का हौसला गिरा देना। पैना जिसकी धार बहुत तेज हो, धारदार चोखा तेज, और उसी का जो विलोम शब्द होगा भोथरा। क्या होगा? अपने बहुत बात अमूमन राजस्थानी शब्दों में यूज किया था भोथरा चाकू, जिसकी धार बहुत कम हो, तो पैना का क्या भोथरा। आवर्त जो ढका हो, किसी से कवर हो, छिपा हो, और अनावर्त जो खुला हो, ठीक है, अनावर्त। नेक्स्ट है सूम या कृपण। सूम या कृपण का अर्थ होता है कंजूस होना, जो बहुत कम पैसे खर्च करता हो, और इसी के साथ जो सब कुछ खर्च करता हो दाता, जो सब कुछ दान देता हो। गर्ल मिस जहर, और सुधा मिस क्या होता है? अमृत। तो गर्ल का क्या होगा स्टूडेंट? सुधा होगा। नेक्स्ट है चिरंतन, जो बहुत टाइम से चला आ रहा है, जो पुराने टाइम से चला रहता है, उसे चिरंतन बोला जाता है। जो खत्म हो गया उसे नश्वर बोला जाता है। पाश्चात्य, आप इसका जो मुझे बताओगे इसका विलोम शब्द क्या है कमेंट बॉक्स में करके बताओगे। नेक्स्ट है बर्बर, जो मतलब एक तरह से बहुत घिनौना हो, अपने कहते हैं ना बर्बर युद्ध हुए, बर्बर कांड हुए, एक तरह से बिल्कुल बेकार। तो बर्बर का क्या होगा? सभ्य। एक तो बर, एक बर्बर जनजाति होती है, एक सभ्य जनजाति होती है। बर्बर जो बिल्कुल गंदी तरह से रहती है, हर किसी को मार के खा जाती है। एक सभ्य जाति जो एक प्रोटोकॉल के अंदर जीती है।
हास, देखिए हास का मीनिंग यहां मैं आपको बता दूं, जो हंसने से है, तो रुदन का अर्थ क्या होगा? रोने से। सहज, अगर सहज का बताऊं तो बिल्कुल इजी तरीके से, और इसका क्या होगा? कठिन होगा। और कर मतलब दुष्कर, जो बहुत कठिन तरीके से हो। विनीत, विनीत का अर्थ निकालूं तो स्टूडेंट बहुत अच्छे मन से, बहुत अच्छे मन से मैं कह सकता हूं। और अविनीत, उसका अर्थ अपने अविनीत भी यूज कर सकते हैं, बहुत पोलाइट से, और उद्धत भी यूज कर सकते हैं, उद्धत। ठीक है स्टूडेंट, दो वर्ड यूज कर सकते हैं इसके लिए। नेक्स्ट है वन, जहां पेड़ पेड़ हो, जहां कुछ ना हो, ओनली मिट्टी हो, उसे बोलता है मरु। तो वन का क्या होगा? मरु। नेक्स्ट है षंड। देखिए षंड और षंडतव दोनों पूछे गए हैं, दोनों का मीनिंग एक ही है। षंडतव का अर्थ होता है कि ऐसा पुरुष जिसमें पौरुष बल कम हो, जो निपुंसक हो, ठीक है, उसके लिए ये वर्ड यूज किया जाता है। जिसमें पौरुषता की कमी हो, मतलब पुरुष काम की कमी हो, उसे बोला जाता है षंड, जो नपुंसक हो, ठीक है, षंड। तो षंड का अगर मैं मीनिंग निकालूं, एक तरह से षंड जो निपुंसक हो या नामर्द हो, जो मर्द हो वो षंड का क्या होगा? विलोम शब्द होगा, ठीक है। षंड आपको पता है कि धृतराष्ट्र जो महाभारत में थे उनके सौ पुत्र थे, तो सौ पुत्रों में से एक पुत्र का नाम षंड भी था। नेक्स्ट है षंडतव, वही मीनिंग जिनमें पुरुषत्व की कमी हो, नपुंसक हो, तो पुंसत्व जिसमें पुरुषत्व बहुत अधिक हो, जो इसका क्या होगा? अपोजिट होगा। नेक्स्ट है वन्य। देखिए जंगलों में रहते हैं उन्हें वन्य बोलते हैं, जो घर में रहते हैं उन्हें बोलते हैं पालित। तो वन्य का विलोम शब्द क्या होगा? पालित। विधवा जिसका पति मर चुका हो, सधवा जिसका पति जिंदा हो। धृष्ट, धृष्ट एक तरह से कह सकते हैं कि बेकार, विनीत, अविनीत वर्ड के लिए यूज करते हैं धृष्ट, उद्धत के लिए, तो इसका क्या हो जाएगा? विनीत। मैंने आपको बताया था। दीर्घकाय, ठीक है, लघुकाय, कृशकाय वर्ड यूज कर सकते हैं इन दोनों के लिए। नेक्स्ट है दक्षिण। इसका मोस्टली लोग उत्तर लिखते हैं, लेकिन उत्तर गलत होता है, इसका अर्थ होता है वाम। क्या होता है? नख, नख का अर्थ है नाखून, निचला हिस्सा। शिख मतलब शिखर वाला हिस्सा, जो पंखों का ऊपरला गुच्छा होता है, शिख। जो मोर के निचला हिस्सा होता है पैर के, उसे नख बोला जाता है, और जो कलंगी होती है उसे शिख बोला जाता है। ताना, ताना का जो विलोम शब्द है स्टूडेंट वो होता है भरनी। क्या होता है? भरनी। घरेलू, जो घर में काम किए जाते हैं उनके लिए घरेलू शब्द यूज करते हैं। बनेला, जो बाहर के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है, बनेला। नेक्स्ट है तिक्त। क्या है स्टूडेंट?
तिक्त वर्ड, तिक्त किसके लिए होता है? तीखे के लिए, और मीठे के लिए मधुर वर्ड यूज किया जाता है। नेक्स्ट है दृढ़, मतलब एक तरह से निश्चय कर ले जिसको हिलाया ना जा सके, और जिसको हिला देते हैं उसको बोलते हैं विचलित। तुम अपने उद्देश्य से विचलित हो रहे हो पार्थ, अर्जुन को एक वर्ड बोलता है कृष्ण महाभारत में, तुम अपने उद्देश्य से विचलित हो रहे हो, भटक रहे हो। देखिए नेक्स्ट है अध। जो अध का अर्थ होता है वो हाफ और ऊपरी, अध का नीचा भी होता है और ऊपरी इसका क्या होगा? विलोम शब्द। अर्पित, एक तरह से अर्पित वर्ड अपने किसके लिए यूज करते हैं स्टूडेंट? आपने पढ़ा होगा, किसी को, किसी को कुछ देना, ठीक है, अर्पण करना, भगवान को अपने फूल अर्पण करते हैं ना, और भगवान उसको करते हैं ग्रहण, तो ग्रहित इसके लिए वर्ड यूज किया जाता है विलोम शब्द। नेक्स्ट है अंकुंचन, सिकुड़ जाना, छोटा हो जाना, तो इसका जो होगा विलोम शब्द होगा प्रसारण, बिखर जाना। अभ्यंतर, अंदर की ओर, तो बाह्य बाहर की ओर। आवाहन मैंने अभी आपको बताया था, ऊपर गणेश का आवाहन करते हैं, विसर्जन उसका किया जाता है, दो बार आ चुका है। आदिष्ट, आदिष्ट होता है, इसका विलोम शब्द होगा निषिद्ध। क्या होगा स्टूडेंट? निषिद्ध। आशिद, जो आदिष्ट का अर्थ होता है स्टूडेंट वो होता है रोक, रोकना। क्या होता है? रोकना एक तरह से। और जो इसका सॉरी आशिद का अर्थ होता है किसी का मतलब एक तरह से कहना किसी को कि भाई आप ये चीज कर लो, लेकिन उसको रोकने के लिए जिस शब्द का यूज किया जाता है निषिद्ध, निषिद्ध। और अपने कई बार कहते हैं ना कि जंगल में जाना निषिद्ध है, मतलब एक तरह से एक विधि बनी हुई है जिसके कानून है कि आपको जंगल के अंदर जाना क्या है, निषिद्ध है। और अभी मैंने आपको एक वर्ड भी कराया था स्टूडेंट, आपको यहाँ पर घरेलू, जो घर के लिए यूज किया जाता है घरेलू, लेकिन जो जंगलों के यूज किया जाता है वो होता है बनेला। तो एक इसका अर्थ भी, बनेला का अर्थ क्या था? जंगल। नेक्स्ट मीनिंग देखते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट है आगामी, आने वाला। आगामी पेपर आपके लिए बहुत अच्छे होंगे यदि आप उसकी तैयारी करते हो। कई बार आपने पूरा किताब लेते हो तो उसमें लिखा था विगत प्रश्नों का समाहार, मतलब पुराने पेपरों का समाहार, आगामी आने वाला, विगत जो पहले चला गया। ये थे स्टूडेंट हमारे कुछ विलोम शब्द। और कल स्टूडेंट आपको विलोम शब्द पढ़ने हैं, और मैं कल एक टेस्ट बनाऊंगा तीस क्वेश्चनों का, जिसके अंदर आपको मल्टीपल चॉइस होंगे। देखते हैं कि उनको कौन-कौन अच्छे तरीके से करता है। कल जो टेस्ट का समय होगा वो एक बजे का होगा, तो तैयार रहिए आप। विलोम शब्द आप जहां से भी पढ़िए, मैं तीस वर्ड लेके आऊँगा। ऐसे नहीं कि आपको सीधा उत्तर बताऊंगा। आपको पता है कि मेरे पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा अलग है। मैं चारों अर्थों को डिस्क्राइब करूंगा ताकि एक से चार क्वेश्चन निकले आपके।
तीस क्वेश्चन होंगे, लेकिन चार से मल्टीप्लाई करो तो 120 क्वेश्चन मैं आपको कल करवाऊंगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अगर आपको लगा है वीडियो अच्छा तो शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों से जो इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं K V S D triple S B C TET REET की, उनके लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट है, और लाइक तो कर दीजिए। धन्यवाद।